इन दौर में तीन साल की मासूम बच्ची के साथ अश्लील हरकत करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार किया है फिलहाल पुलिस आरोपी से पूछताच करने में जुटी हुई है बताया जा रहा है कि पिछली रात दौर की साथ तोड़ा इलाके में वहशी मासूम बच्ची को बहला फुसला करेकांट में लेकर चिला गया जहां उसके साथ गलत हरकत करने का प्रयास करने लगा दौरान बच्ची सहज महसूस करने लगे और उसने अपने बच्चाव में चिलाना शुरू कर दिया इस पर रहवासी एकत्रित हो गया और बच्ची को उस दरिंदे से बचा कर पुलिस के हवाले कर दिया दरसल बीती रात साउथ तोड़ा इलाके में तीम साल की मासूम बच्ची के साथ गलत हरकत करने वाला गिरफतार शकील अली और फुरूबी नामक युवक उंदौर पुलिस ने गिरफतार कर लिया है बताया जा रहा है अपने परोस में रहने वाले परिवार में काफी गुली मिली हुई थी जिसके कारण वा अधिकार इंच समय उसी घर में बिता दी थी पड़ोस में रहने वाला परिवार भी उसे अपने बच्चों की तरह ही मानता था जिसके कारण परिवार को कभी इस तरह की घटना होने की आश्यंकार नहीं रही लेकिन अचानक दूर के रिष्टिदार शकील अली और रूबी की गलत नजर मासूम पड़ परी और उसने बीती रात मासूम को अपनी हवस का शिकार बनाने की कोशिश की मौगा पाकर रूबी उसे एकांत में ले गया और उसके साथ अश्रील हरकत करने लगा जोरान बच्ची असहच हो गए और रूबी को इस तरह की हरकत करते देख घबराहट में अपने परिजनों को पुकारने लगी उस पर तुरंथ सभी रहवासी मौके पर पहुंचे और शकील अली और रूबी से मासूम को बचा कर रूबी को पुलिस की हवाले किया सुरिक बच्ची के साथ एक पीटर के माला करने है और रात नौ बज एक लगबख सूचना प्राप्त हुई थी कि साउथ तोड़े में एक आई का बाड़ा है वहाँ पर रूबी नाम के एक लड़के ने बच्ची को ले जा कर उसके साथ गलत हरकत करने की कुशिष किये यहां पर तुन ही क्याहं पे उनकी नहट का लड़का रूभी आया करता था तो वो इसको अकसर ख़़लाने ले जाया करता था लेकिन कर रात को वो उसको जब खति ने लिके गया तो आहीक के बाड़े में अंदर की तरफ लेके गया जहां वो पुछ उसके जात कर रहक्त कर तो लोगों ने देख लिया था, उसके आप पुलिस को सूच न दिया, आरोपी गांधी नगर का रहने वाला है, लेकिन लड़की जहां की रहने वाली है, उसके जास सामने वो अपने रिलेटिव के यहां पर आया करता था, अब भी इस साइब का कोई रिकॉर्ड सामने नहीं सब इंस्पेक्टर सीमान हाटकर